हलो दोस्तों, वेलकम बाक टू गीगल, ग्रेट आइडियाज विली टू ग्रेट लाइफ, क्या आप जानते हैं कि एक हजार उपे से हम 187 करोड, 63,47,180 रुपे कैसे कमा सकते हैं, तो डोंड वरी, इस वीडियो को आप पूरा देखेगा, क्यूंकि इसके एंड में हम ये कैलक देखेंगे with proof, anyways, क्या आपको पता है कि Jim Simons ने Warren Buffett से 3 गुना जादा रिटर्न लिया, और वो भी 30 सालों तक, लेकिन फिर भी उनकी wealth Warren Buffett से कम है, पीटर थील ने Warren Buffett से almost on an average 5 गुना कर रिटर्न लिया, और वो भी 22 सालों तक, फिर भी उनकी wealth Warren Buffett से कम है, क्या आपको पता ह कि ऐसा क्यूं हुआ, क्यूंकि Warren Buffett बचपन में ही इस compound equation को समझ गए थे, क्यूंकि उन्हें पता था कि वो कितने पैसे कबाएंगे, वो तीन चीजों पर depend करता है, प्रिंसिपल यानि आपके पास कितने पैसे हैं invest करने के लिए, आर यानि कितना rate of interest हम ले सकते हैं, और T या सकता हूं, इसलिए compounding मेरे लिए काम कर सकती है, वैसे ही हमें भी सोचना चाहिए कि बेशक हमारे पास अभी कम पैसे हैं, लेकिन हमारे पास अभी time है, जो इस equation में available हैं, और उतना time किसी 40 साल के इंसान के पास नहीं होगा, बेशक वो साल के, एक करोड पर ही क्यों ना कमा र उपे को, so let's start my dear brothers and sisters, okay तो अब हम imagine करते हैं कि आपके और आपके best friend के पास 1000 रुपे हैं, आपका best friend उसे किसी enjoyment के लिए खर्च करना चाहता है, Netflix की subscription, movies etc, क्योंकि वो believe करता है यार present में जी हो, 1000 पे से कौन सी किसी के life change होने वाली है, future में मेरी अच्छी job लगेगी और उसे प बड़ा हो जाता है, लेकिन invest कहां किया जाए सवाल तो ये है, let's say आप nifty 50 में 20 साल से 50 साल तक पैसे invest करने लग जाते हैं, तो 30 साल बाद, यानि 50 की उमर में आपके पास 60 लाग के करीब extra cash होगा, जबकि आपने इन 30 सालों में total amount सिर्फ 3,60,000 पे ही invest किया है, और वो भी इसकी calculation ये रही, अगर आप इसमें interested हैं तो इसके screenshot ले सकते हैं, या slow motion में देख सकते हैं, इसमें हमने rate of interest 15% लिया है, 15% का real example, with real data, हम आगे देखेंगे, anyways, ये 60 लाग रुपे जो आपको मेलेंगे, ये एक extra amount है, इसके लावा अगर हमने और पैसे invest करे होंगे, तो ये amount ब पावजूद उसके पास 50 की edge में 17 लाग रुपे आपसे कम होंगे, यानि सर्फ 43 लाग रुपीज होंगे, ये रही आपके friend की investment calculation, इसे भी आप एक बार देख सकते हैं, अब आप में से जो लोग impressed हो गए हैं, वो सोच रहे होंगे कि वाओ, ये तो बहुत अच्छे return हैं, ल इसका link में description में दे दूँगा, अब हमें से maximum लोगों के मन में ये सवाल आ रहा होगा कि यार अगर हम इतने पैसे कमा सकते हैं, तो maximum लोग SIP को continue रख यू नहीं पाते, reason 1, जाधातर लोग ये सोचते हैं कि अगर मैं हर महीने पैसे deposit नहीं कर पाया, तो क्या होगा, अब SIP क मतलब है systematic investment plan और इसमें हम पैसे deposit कर रहे हैं, ये कोई loan की EMI नहीं है, कि अगर हमने नहीं भरी तो bank वाले हम पर code case कर देंगे, इसलिए SIP से डनने की ज़रूरत नहीं है, अगर हम चाहें तो कभी भी SIP को बंद करवा सकते हैं, या फिर उसमें जाधा पैसे डाल सकते हैं, य इसे लोग risk समझ लेते हैं, चलिए इसे एक real example से समझते हैं, ये nifty 50 का actual data है, इसमें सबसे पहला column investment date है, यानि जिस दिन हम nifty 50 में पैसे invest करेंगे, second column cumulative invested amount है, यानि अभी तक हमने कितने पैसे in total invest कर चुके हैं, और third column है market value, यानि हमारा invested पैसा अब कितना हो चुका है, तो प रहेंगे, एक महीने के बाद, यानि 30th July 1999 को दोबारा से 1000 पे invest की, तो total पैसे जो अभी तक हमने invest किये हैं, वो है 2000, क्योंकि 1000 पिछले महीने किये थे, और 1000 इस महीने, और इसकी market value होगी है 204 रुपे, इस movement में maximum लोग खुश हो रहे हैं, कि वाउ, हमारे 2000 रुपे 204 रुपे में earn किये, यानि साल के 30% के आज़ पास, हम तो तहलका मचा देंगे, लेकिन reality में कोई तहलका नहीं मचा है, अभी हम आगे देखते हैं, हमारे investment के 30 महीने तक हम 3000 रुपे invest कर चुके हैं, और वो बन गए हैं 3287 रुपे, चौथे महीने 4000 रुपे बन गए हैं 4266 रुपे, यह तक सब ठीक था, लेकिन 5th महीने, अभी तक total investment हमने की है 5000 रुपे की, जो बन चुके हैं 4834 रुपे, अब आप बोलेंगे यार यह क्या, मैं तो loss में चला गया, अब आपको इस theory पर doubt होने लगेगा, अगले कुछ महीने फिर situation ठीक होगी, लेकिन फिर दुबारा से 14th, 15th, 16th मन्त में आपके NAV की market value, आपकी investment से भी कम है, आप सोचेंगे, यार साल हो गया है, 14 मन्त चल रहा है, इससे अच्छा तो मैं किसी bank की FD में जमा करवा देता, और ये चीज़ चलती रहेगी, इसे ही volatility कहते हैं, आप 28th मन्त में देखो, आपको दो साल से जादा समय हो चुका ह इन्वेस्ट करते होएं, हर महीने 1000 रुपे, लेकिन इन 28,000 रुपीज की value, 20,267 रुपीज हैं, पूरे 4 साल के बाद, 48,000 रुपे की value, 42,838 हैं, इस वग मैक्सिमम लोग बोलेंगे, क्या बिकार चीज़ है यार, पैसे बाहर निकालो बिकार की विडियो देखी थी, या ज जैसे ही आपने पैसे निकाले, आपको loss हो गया, क्योंकि stock market में actual loss या profit तो पैसे निकालने में होता है, वन्ना ये तो paper loss ही था, लेकिन जो SIP को actual में continue रखेंगे और आगे बढ़ते रहेंगे, वो ही return पापाएंगे, तो 30, 10, 2007 में जो लोग अभी तक total एक लाख एक हजार र जो दुबारा से अब कम या जादा होते रहेंगे, 2nd May 2017 तक आप total invest कर चुके हैं 2,15,000 और आपका total amount हो चुका है 9,29,510 और फाइनली अगर हम आज तक ही बात करेंगे, यानि 30 August 2021 तक तो अभी तक हम invest कर चुके हैं 2,67,000 और आपके NAV के total market value है 18,88,206 रुपे, यानि 18,00, र percentage return देखे, तो आपको total return मिला है 15,3% और यह volatility reason है जिसकी वज़ा से कोई invest नहीं करता, इसलिए Warren Buffett कहते है whenever I buy stocks, I assume market is closed for next 5 years, यानि जब मैं company के shares लेता हूं तो मैं यह assume करता हूं कि market अगले 5 सालों के लिए बंद हैं क्योंकि उन्हें पता है कि उनके shares की value बढ़ती रहेगी और कम होती रहेगी और volatility share market का nature है, I know हमेसे कई लोग बहुत बड़े dreamers हैं और आप लोग सोच रहे होंगे कि यार 18,00,000 रुपे कोई बड़ा amount नहीं है, वैसे आपने हर महीने सिर्फ 1000 रुपे ही डाले थे, अगर आप ज़ादा invest करते तो वो exponentially grow करता, anyways, देखे Warren Buffett ने हमनी पहली investment करी थी 11 साल में, let's say हम 9 साल लेट हो चुके हैं, और हम investment स्टार्ट करते हैं 20 साल के उमर में, 1000 पे हर मन्थ हम पैसे डालते रहते हैं, और लाकों की नौकरी लगने पर भी हम कुछ पैसे increase नहीं करते हैं, देखो अभी Warren Buffett की age हो चुकी है 91 years, और उनकी net worth है 6.4 lakh नहीं हम invest करते रहते हैं, तो आपकी net worth at the age of 91 years क्या होगी? अगर हम index fund का 15% rate of interest माने और महीने के हम 1000 पे यानि साल के सर्फ 12,000 पे invest करते रहें, तो अगर हम 20 साल से start करते हैं, तो 91 years की age में हमारे पास होंगे 187 करोण, 63,47,170 रूपीज और 11 पैसे, ये रही इसकी calculation, इसे भी हम चाहें तो detail में देख सकते हैं, I mean not bad हमें तो Warren Buffett कितना किसी भी company की, annual report पढ़नी ही नहीं थी, सिर्फ 1000 पे हर महीने खुद बखुद automatically, index fund में जाते रहते हैं, हम में से जो लोग सोचने हैं कि या 91 साल तक तो पता नहीं जीएंगे भी या नहीं, फिर क्या फाइदा, फिर अपनी intelligence को use करके, कुछ ना कुछ action लेंगे, तो दोस्तों basically इसमें हमने देखा कि अगर हमारे पास शुरू में जादा पैसे नहीं हैं, तब भी हमारे पास compounding के magic के ले, time और interest rate हैं, फिर हमने देखा कि index fund में generally, लोग इसलिए continue नहीं कर पाते, क्योंकि उसकी volatility, यानी उतार चड़ाव हैं, इसके लावा हमने देखा कि सिर्फ कोई bank की EMI loan की तरह नहीं है, कि अगर हम invest नहीं करेंगे, तो हमारे उपर court case हो जाएगा, हम जब चाहें इसे बंद कर सकते हैं, जादा पैसे डाल सकते हैं, या फिर पैसे निकाल सकते हैं, दोस्तों, गर आपके घर में को गीगल अप्लिकेशन में, गीगल अप्लिकेशन में डेट सो से जादा knowledgeable book summaries अविलेबल हैं, ये अप दोनों iOS और Android में अविलेबल हैं, तो अगर आप इस अप्लिकेशन में interest हैं, तो इसका लेंक मैं description और first comment में दे दूँगा, एनिवेज दोस्तों, गर आप ऐसी knowledgeable videos मिस नह करना चाते हैं, तो subscribe करने के बाद bell का बटन दबाना मत भूलेगा, आप comment करके ये भी बता सकते हैं कि आप next video किस topic पर चाते हैं, जल्दी हम आपसे दुबारा मिलेंगे, जैहिंद!